हो रहा सुखद एहसास तेरा मेरा साथ्या सच में कितना सुहाना जीवर मिलन मनाने का बस यही ठिकाना आम शान्ती एट्थ मार्च दुहाजर चौविश के इश्युरिय महावाइक पहली एक नजर मुरूली के मुईख़ पायंड्स पर बाबा ने कहा बच्चे पहली सरीर फिर आत्मा बाबा इनके शरीर में बेटा है जुरूर शुरीर याद आएगा फलाने शरीर वाले आत्मा में यो गुन है बाप की नजर फुलो की तरह जाएगी कहेंगे फलाने की आत्मा बरी अच्छी है बरी सर्विस करती है बाबा को और धांदा क्या है सब को याद करते हैं बहुत बच्चिया याद आता है फलाने की आत्मा में दाम नहीं है बाप को याद नहीं करती किसको सुक नहीं देता यो अपना ही कल्ला नहीं करती बाप तो यही जाज करते रहेंगे एक दिन आएगा जबकि बच्चे योग में रहेंगे यो भी किसी को याद करेंगे तो जट शक्षतकार होगा टीचार को तो रोच पराना है इस पराई की ताकत से वो पाद पाते है सुबह को तुम सब भाई बाप की याद में बैठते हो वो सबजेक्ट है याद की फिर मुरूली चलती है वो है पराई की सबजेक्ट मुख्षो है ही योग और पराई उनको ग्यान और विज्ञान भी कहा जाता है यो ग्यान विज्ञान भवन है ग्यान से सरी स्रिष्टी की नलिज मिल जाती है बिज्ञान मना तुम योग में रहते हो जिससे तुम पावन बन जाते इस दुनिया का ट्रांसपर नीचे से हो रहा है और तुमारा उपर से हो रहा है कितनी फरक है ना वो कलियोगी सीरी नीचे उतोरते जाते हैं और तुम पुरुशुत्तम संगम युगी सीरी उपर चड़ते जाते हो ज्यान की एक चोटकी से आधा कलभों के लिए हम चड़ जाते हैं फिर वहा ज्यान की बात भी नहीं होगी तुम संगम युग पर खरे हो और मुनिश्यों के लिए कलियुग चल रहा है कितना घोर अंधिया रहा है बाप से सदईबो सच्चा रहना है कहते हैं सच तो बीठो नाच सच्चे रहेंगे तो अपनी राजदनी में भी डांस करेंगे बाप है ही टुथ अर्टत सत्थ तो बच्चों को भी टुथ बनना चाहिए बाप कहते हैं मुझे रात दिन यहां सर्विस करनी पड़ती है शंदशियों को भक्तों को शक्षत करणा पड़ता है बाप कहते हैं कहां भी जाते हो बेज पराहो इसमें लज्जा की बात नहीं है ये तो बाबा ने बहुत करिलन के लिए बनाया है कोई के पास पैसे है तो भी मुन्हुस होते है ऐसे नहीं समस्ते की पहला वारिस तो शिबावा है देदान तो छोटे ग्रहन हम तुमको अभिनाशी रतन देते हैं वो सबको देते जाओ तो भारत पर वा सारी दुनिया पर जो राहो का ग्रहन बेटा हुआ है वो उतर जाए और अब सुनते हैं महावाइकों को बिस्तार से मुरुली का सार मेठे बच्चे बाप की शाकाश लेने के लिए खुश्भुदार फूल बनो सबेरे सबेरे ओट कर याद में बेट प्यार से बाबा से मेठी मेठी बाते करो प्रश्ण बाप को सब बच्चे नमबरवार याद करते हैं लेकिन बाप किन बच्चों को याद करते हैं उत्तर जो बच्चे बहुत मीटे हैं जिन हैं सर्विस के बिना और कुछ सुस्ता ही नहीं जो ओती प्रेम से बाप को याद करते खुशी में प्रेम के आसु बहाते ऐसे बच्चों को बाप भी याद करते है बाप की नजर फूलो तरफ जाती है कहेंगे फलानी आत्मा बरी अच्छी है यो आत्मा जहाँ सर्वी से देखती भागती रहती है औनेकों का कर्लान करती है तो बाप उसे याद करते है ओम शान्ती बाप बैटकर सब आत्मा को समझाते है सरीर भी याद पड़ता तो आत्मा भी याद पड़ती है सरीर विगर आत्मा को नहीं याद किया जा सकता समझा जाता है यो आत्मा अच्छी है यो वज्यमों की है यो इस दुनिया का सेर अधिकरना चाहती है यो उस दुनिया को भूली हुई है पहले उनका नाम रूप शमने आता है फलाने की आत्मा को याद किया जाता है फलाने की आत्मा अच्छी सर्विस करती है इनका बुद्धी योग बाबा के साथ है इन में यो यो गुन है पहले सरीर को याद करने से फिर आत्मा याद आती है पहले सरीर याद आएगा क्योंकि सरीर बरी चीज है न फिर आत्मा जो शुक्ष्मों बहुत छोटी है वो याद आएगी इन बरे शरीर की कोई महिमा नहीं की जाती है महिमा आत्मा की ही की जाती है इनकी आत्मा अच्छी सर्विस करते है फलाने की आत्मा इनसे अच्छी है पहले तो सुरीर याद आता है बाप को तो अनिक आत्मों को याद करना पड़ता है सुरीर का नाम याद नहीं आता सुरीर रूप समने आता है फलाने की आत्मा कहने से सरीर जुरूर याद परता है जैसे समझते हो इस दादा के सरीर में शिबाबा आते हैं जानते हैं इनके तन में बाबा है सरीर जुरूर याद परेगा पुछते हैं हम कैसे याद करें शिबाबा को ब्रह्मा तन में याद करें या परमधाम में याद करे बहुतु का प्रश्ण उठता है बाबा कहते हैं याद तो आत्मा को ही करना है परुंतु सरीर भी जुरूर याद आता है पहले सरीर फिर आत्मा बाबा इनकी सरीर में बेटा है तो जुरूर सरीर याद आएगा फलाने सरीर वली आत्मा में यो गुन है बाबा भी देखते रहते हैं कौन मुझे याद करते हैं किस में बहुत गुन हैं किस-किस फुल में खुश्भु है फुलों से सब का प्यार होता है गुल दस्ता बनाते हैं उसमें राजा, रानी, प्राजा, भिन भिन फुल, पत्ते, अधी सब बनाते हैं बाप की नजर फुलों की तरफ जाएगी कहेंगी फलाने की आत्मा बरी अच्छी है, बरी सर्विस करती है आत्मों अभिमान में रहो बाप को याद करते रहते हैं जहां सर्विस देखते हैं, वहां भागते हैं फिर भी सबरे उठकर याद में बेटते होंगे, तो किसको याद करते होंगे शिबाबा परमधा में याद आता होगा, या मदवन में याद आता होगा बाबा याद आता होगा ना इसमें शिबाबा है क्योंकि बाप तो अभी नीचे आगाया मुरली चलाने नीचे आये हैं इनका अपने घर में तो कोई काम नहीं होगा वहाँ जाकर क्या करेंगे इस तन में ही प्रवेश करते हैं तो पहले जुरूर सरीर याद आएगा फिर आत्मा फालाने सरीर में जो आत्मा है यो अनड़ अच्छी है इनको सरवीज बिगर कुछ सुझता नहीं है बहुत मीठे हैं बाबा बेट रहते हैं सबको देखते रहते हैं फालाने बच्छी बहुत अच्छी है बहुत याद करती है बंधिली बच्चियों को बिकार के लिए कितने मार मिलती है कितना प्रेम से याद करती होंगी जब बहुत याद करती है तो खुशी के मारे प्रेम के आसु भी आ जाते है कभी-कभी वो आसु गीर भी पड़ते है बाबा को और धंदा क्या है सब को याद करते है बहुत बच्चिया याद आती है फलाने की आत्मा में दौम नहीं है बाप को याद नहीं करती किसको सुक नहीं देती यो अपना ही कलन नहीं करती बाप तो यही जाज करते रहेंगे याद करना मना शौकाश देना आत्मा का connection परमात्मा के साथ रहता है न एक दिन आएगा जबकि बच्चे योग में बहुत रहेंगे यो भी किसको याद करेंगे तो जट शक्षतकार होगा आत्मा तो है छोटी बिंदी शक्षत कर करें तो भी कोई समझ ना सके फिर भी सरीर ही याद आता है आत्मा है छोटी परुन्तु याद करती है तो उनकी आत्मा पाबन बनती जाती है बगिछे में वेराइटी फूल होते है बाबा भी देखते है यो बहुत अच्छा यो इतना नहीं तो पाद भी कम होगा बाबा के जो मददगार बनते हैं वही ऊजपत पाते हैं तो वो भी जो बाप को याद करते रहेंगे ब्राम्मन से ट्रांसपर हो देवता बनते हैं यो बरनन भी संगम पर ही कर सकते हैं कि यो दैबी फूल है या आशुरी फूल है बाबा भी याद करते रहते हैं टिचार अपने स्टुडेंट को याद करेंगे न यो काम पढ़ते हैं दिल में तो समझेंगे न यो बाप भी है टिचार भी है तो बाप तो है ही ही टिचार पने का जस्ती चलता है टिचार को तो रूज पराना है इस पराई की ताकत से वो पौद पाते हैं, सुबह को तुम सब भाई बाप को बाप की याद में बेटते हो, वो सब्जेक्ट है याद की, फिर मुरूली चलती हैं, वो है पराई की सब्जेक्ट, मुख्को है ही योग और पराई, इनको ग्ञान और विग्ञान भी कहा जाता है, योग ग्ञान में रहते हो जिससे तुम पाबन बन जाते हो तुमको और्थों का पता है बाप बच्चों को देखते रहते हैं देही अभिमानी बनने से ही भोत निकलेंगे ऐसे नहीं सबको भोत फट से निकलाएंगे हिशाप कितब जब चुक तो हो फिर चलन अनुसार ही पाद पाएंगे क्लास ट्रांसपर होते हैं इस दुनिया का ट्रांसपर नीचे हो रहा है और तुमारा उपर हो रहा है कितना फरक है वो कली युगी सीरी नीचे उतरते जाते हैं और तुम पुरुशुत्तम संगम युग सीरी उपर चरते जाते हो दुनिया तो यही है सिप बुद्धी का काम है तुम कहते हो हम संगम योगी है पुरुशुत्म बनाने के लिए बाप को अना पड़ता है तुमारी लिए अब पुरुशुत्म संगम योग है बागी सब घोर अंधे आरे में है भुक्ती को वो बहुत अच्छ समझते हैं क्योंकि घ्यान का उन्होंको मालूम ही नहीं है तुमको अभी घ्यान मिला है तब तुम समझते हो घ्यान की एक चुटकी से आधा कलप के लिए हम चड़ जाते हैं फिर वहा घ्यान की बाद भी नहीं होगी यो सब बाते महरुती बच्चे ही सुनकर धारन कर और सुनाते रहेंगे बाकी तो यहां से निकले और खलाश कर्मो अकर्मो बिकर्मो का राज भी भगवान ही समझाते हैं यो है कल्पो का संगम यूग जबकि पुराने दुनिया खतम हो नई दुनिया स्थापन हनी है बिनाश शमने करा है तुम संगम पर खरे हो और मनुश्य के लिए कली यूग चल रहा है कितना घोर अंधिया रहा है गिरते ही रहते है कोई तो गिराने के निमित तो भी होगा न वो है राबन इस सबा में बास्तव में कोई पतित बेट नहीं सकता पतित बाय मंडल को खराब करेंगे अगर कोई छिपकर आगर बेटते है तो उनको चोट भी लगती है एकदम गीर परेंगे इस शुरिय शबा में कोई दुच्तो आगर बेटते है तो जट पता परेगा पत्तर बुद्धी तो है ही बाकी भी पत्तर बुद्धी हो जाएगा सवगोना दंड़ पर जाएगा अपने को नुक्षान पूछाएंगे कहते हैं हम देखेंगे इनको पता पड़ता है हमको क्या परी जो करेगा सो पाएगा हमको जानने की जरुरत नहीं बाप से सदईवो सच्चा रहना है कहते हैं साच तो बीठो नाच सच्चे रहेंगे तो अपनी सब्धानी में राजधानी में भी डांस करेंगे बाप है ही टूथ तो बच्चों को भी टूथ बनना चाहिए बाबा पूछते है शिप बाबा कहा है कहते हैं इन में है परमदाम छोर कर दूर देश के रहने बाले आए देश पर आए उनको तो अब बहुत सर्विस करनी है बाप कहते है मुझे राद दिन इहां सर्विस करनी पड़ती है संदेशियों को भक्तों को सक्षत कर कराना पड़ता है है तो इहां ही वहां तो कोई सर्विस नहीं सर्विस बिगर बाबा को शुक न आए सारी दुनिया की सर्विस करनी है सब पुकारते हैं बाबा आओ कहते हैं मैं इस रात में आता हूँ उन्होंने फिर घोरे गारी बना दी है अब घोरे गारी में सिक्रिष्णो कैसे बेटेंगे ऐसे भी नहीं कोई शोक होता है घोरे गारी पर बेटने का देही अभिमानी और द्यह अभिमानी बनने की बाते संगम पर ही होती हैं और सिभाय बाप के यो बाते और कोई समझा भी नहीं सकते हैं तुम भी अभी जानते हो पहले नहीं जानते थे क्या कोई गुरु ने शिखाया गुरु तो बहुत किये कोई ने भी नहीं सिखाया बहुत लोग गुरु करते है समझते हैं कोई से शंति का रस्ता मिल जाता बाप कहते हैं शंति का सागुर तो एक बापी ही है वो साथ ले जाता है शुकदाम शंतिधाम का इसको पता ही नहीं कली युग में हैं शुद्र बर्ण पुरुशुत्तम संगम पर ब्रह्म्हन बर्ण इन बर्णों का भी तुम्हारी सिबाय कोई को पता नहीं है यहां तो सुनते हैं बाहर निकालने से सब कुछ भूल जाते है धर्ण होती नहीं बाप कहते हैं कहा भी जाते हो बेच परा हो इसमें लज्जा की बात नहीं यह तो बाबा ने बहुत कल्लन के लिए बनाया है किसको भी समझा कर दो कोई सेंसिबल होगा तो कहेगा इस पर आपको खर्चा हुआ होगा बोलो खर्चा तो होता ही है गुरिबों के लिए फ्री है वो धरन कर ले तो उजपत पास सकते है गुरिब के पास तो पैसे ही नहीं तो क्या करेंगे कोई के पास पैसे है तो परन्तु मनहूस है तो इसने प्रेक्टिकल करके दिखाया सब कुछ माताओ के हवाले कर दिया तुम बेट सब कुछ संभालो क्यूंकि आप तो योग ज्यान मिला है कि पिछारी में कुछ भी याद ना आए अन्तो कल जो स्त्री शिमरे बरी बिल्डिंग्स आदी होगी तो अविश्यो याद परेगा परंतो थोड़ा भी ज्यान सुना तो प्रजा में जरूर आएंगे बाप तो है ही गरिब निवाज कोई-कोई के पास पैसे होते है तो भी मनहोस होते है ऐसे नहीं समझते कि पहला वारिष्टो शिबाबा है भगवान वारिष्टो भगति मार्ग में भी है इश्यर अर्थो देते है क्या वो कांगाल है जो उनको देते है समझते हैं इश्यर के नाम पर गरिबों को देंगे तो इश्यर एबज में देंगे दुसरे जन्म में मिलता तो है कहते हैं देदान तो छोटे ग्रहन, बाप को सब कुछ दे दिया, सरीर, मित्र, शमंदी, आदी, सब कुछ बाबा को समर्पन कर दिया, तो यो सब कुछ आपका है, इस समय सारी दुनिया पर ग्रहन लगा हुआ है, वो कैसे एक सेकंड में छोड़ता है, काले से गोरे कैसे बनते हैं, त पीर औरों को समझाते हो, जो कहते हैं, हम अंदर में समझते हैं, परंतो किसको समझा नहीं सकते हैं, तो वो भी कोई काम के नहीं, बाप कहते हैं, देदान तो छोटे ग्रहन, तुम, हम तुमको अभिनाशी रतन देते हैं, तो वो सब को देते जाओ, तो भारत पर, वा सारी दुनिया पर जो राहो की ग्रहन बेटा हुआ है वो उतर जाए और ब्रिहोश्पती की दाशा हो जाए सबसे अच्छी होती है ब्रिहोश्पती की दाशा अब तुम जानते हो भारत खाश और आम दुनिया पर राहो का ग्रहन लगा हुआ है वो कैसे छोटे यो तो बाप है न? बाप तुमारे से पुराना लेकर नया देते है इसको कहा जाता है तो ब्रिह।श पती की दाशा मुक्ति धम में जाने वालों के लिए ब्रिह।श पती की दाशा नहीं कहेंगे अच्छा मेठे मेठे सिकह लदे बच्छो प्रती, मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्छो को नमस्ते, हम रुहानी बच्छो की रुहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते, धरुणा के लिए मुख कुछ भी छिपाना नहीं है साथ साथ शिप बाबा को अपना वरिष बना कर सब को शफल करना है इसमें मनहुस नहीं बनना है बर्दान बिंदू और बोन के महत्तों को समझ अपनी स्रश्टो स्थिती बनाने वाले शिद्धी शुरुब भब और तो है शिप परमात्मा की पूजा में एक बिंदू की विशेशता है दुसरी बोन्द बोन्द की विशेशता है दोनों का अपना महत्तो है आत्मा परमात्मा और प्रकृति का यो खेल अर्थात ड्रामा तिनों का ज्यान प्रैक्टिकल लाइफ में बिंदो ही अनभव होता है और बोंध है शुद्धो शंकल्पों की स्मृति जिस से मिलोन की शिद्धि का अनभव होता है रूरिहान में प्राप्तिया की शितल बुंदे बाप पर डालते हो इसी से ही स्रश्टो स्थिति बन जाती है तो इसी का यादगार भुक्ति में भी चला आता है स्लोगन ज्यादा बोलने से दिमाग की एनार्जी कम हो जाती है इसलिए शौर्ट और सुइट बोलो अच्छा ओम शंति